चलिए अब आपको सीधा लिए चलते हैं, सीएम योगी आदित्यनाथ Sardar Vallabhbhai Patel को श्रद्धांजलि अर्पित कर रहे हैं।
के सूत्र में बांधने वाला एक महान व्यक्तित्व था। देश की आजादी के आंदोलन में अग्रणी भूमिका निभाने के साथ ही जब स्वतंत्र भारत को एकता के सूत्र में बांधने का एक चुनौतीपूर्ण कार्य उस कालखंड में कौन निभा सकता है, इस दायित्व का निर्वहन जिस कुशलता के साथ, जिस प्रभावशाली तरीके से Sardar Vallabhbhai Patel जी ने उस समय किया था, आज उसी का परिणाम है कि इस देश में माननीय श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व की सरकार आने के बाद प्रधानमंत्री मोदी जी ने Sardar Vallabhbhai Patel जी की जयंती को यानी इकतीस अक्टूबर को राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाना प्रारंभ किया। इस अवसर पर पूरे देश के अंदर अनेक कार्यक्रम होते हैं। भारत की एकता और अखंडता को क्षुण्ण बनाए रखने, भारत को दुनिया के एक महाशक्ति के रूप में स्थापित करने के उस संकल्प को आगे बढ़ाने को लेकर के इस कार्यक्रम आगे बढ़ता है। और हम सब जानते हैं लौह पुरुष Sardar Vallabhbhai Patel जैसा व्यक्तित्व के अनुरूप ही प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में गुजरात के केवड़िया नामक स्थान पर, जो लौह पुरुष की जन्मभूमि भी है, उस स्थल पर लौह पुरुष Sardar Vallabhbhai Patel जी की दुनिया की सबसे बड़ी प्रतिमा स्थापित करने का कार्य भी अगर किसी ने किया है तो प्रधानमंत्री मोदी जी ने किया। प्रतिमा स्थापना का कार्य किस रूप में कि लौह संग्रह का कार्य पूरे देश के अंदर कराया गया। हरेक तीर्थ स्थल का पावन जल और हरेक गांव और जनपद की मिट्टी लेकर के उसे एक अभियान के रूप में ले जाकर के Sardar Vallabhbhai Patel की जन्मभूमि पर स्थापित करना और वहां पर उनका भव्य स्मारक बनना आज अपने आप में राष्ट्रीय एकता का एक महान तीर्थ बन गया है। एक तरफ हमारे सामने लौह पुरुष Sardar Vallabhbhai Patel जी का विराट व्यक्तित्व है, जिसने भारत को एकता के सूत्र में बांधने का कार्य उस कालखंड में किया था जब भारत को तोड़ने की तमाम साजिशें चल रही थी। भाइयों बहनों, उस कालखंड में न केवल भारत की पांच सौ तिरसठ से अधिक रियासतों को भारत गणराज्य का हिस्सा बनाने में अपनी उस समय के विराट व्यक्तित्व का परिचय सरदार वल्लभभाई पटेल ने दिया, अपनी दूरदर्शिता से, अपनी सूझबूझ से।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra T V and press the bell icon. Never miss any update.
Download the Jantantra T V app, available on Google Play and App Store. Download it now.